Now, come to the last question of this video, यह है question number 16, इसके statement आप अपने स्क्रीन में देख सकते हो, by the way, इस question में भी कुछ नया आपको सेखने को मिलेगा और जो simplification आगे होने वाला है, उसमें भी कुछ नयापन मिलेगा आपको, तो इस question को भी थोड़ा सा carefully आप देखिएगा, तो चलिए पहले मैं explain कर द सबसे पहले question में यह दिया हुआ है, कि किसी horizontal ground के ऊपर एक tower होता है, और जिस tower को मैंने यहाँ बना लिया है, और नाम दिया है EB, अब आगे यह दिया हुआ है, कि इस tower के base जो भी आपने नाम दिया है, जैसे कि मैंने B लिया है, तो इस tower के base से 4 meter के दूरी पे एक point है, मैंने question में given नहीं है, यह जो मैंने theta लिखाया है, इसकी story मैं आगे बताने बाला हूँ, और अब आगे question में यह दिया हुआ है, कि base से same straight line में 9 meter के दूरी पे एक और point है, जहां से जब top को देखा जाता है, tower के top को देखा जाता है, तो फिर से कुछ angle of elevation बनता है, कितना यह given नहीं ह आपसाप यह दिया हुआ है, कि यह जो दो angles है, दोनों की exact value कितनी है, यह तो given नहीं है, बट दोनों आपस में complementary angles है, ऐसा question में दिया हुआ है, and you all know very well, complementary angle का मतलब होता है, दोनों के sum 90 degree, और इसी लिए मैंने इन दोनों में से किसी एक को theta consider किया, तो मैंने इसे किया है, आप to find the length of this tower, AB जो मैंने नाम दिया है, in fact, यहाँ find करने के लिए नहीं बोला गया है, आपको यह so करना है, कि इस tower की जो length है, वो 6 meter की होगी, तो अब find करो या so करो, बात तो बराबर ही, या find करोगे, तभी तो ultimately so होगा न, तो हम यह consider कर लेते हैं, कि यह जो height है, इसे मैं h consider कर हूँ, और इसकी value हमें find करनी है, और हम यह जानते हैं, इसकी value 6 ही आएगी, ऐसा question में दिया हुआ है, तो खर चलिए, हम इस चीज़ को अब continue करते हैं, continue करने के लिए, सबसे पहले हमें आना होगा, छोटे वाले triangle में, यानि कि triangle का नाम है, ABC, come to triangle ABC, now in that triangle, we have 10 theta is equal to, you know, perpendicular by base, और perpendicular को तो फिलाल मैंने h मान लिया है, और base का value हो जाएगा 4, अब देखो इससे जादा हम इसे कुछ कर नहीं सकते हैं, तो कोई बात नहीं है, इसे हम equation 1 consider करके छोड़ देते हैं, अब जो second triangle में हम काम करने वाले हैं, यह आपके लिए नया होने बाला है, और इसके लिए हम में आना होगा, as you know, triangle ABD में, now in triangle ABD, we have, यह degree जो है, तो क्या हो जाएगा, यह बताएगा, 1090-theta, ठीक है, तो this angle, 10 के साथ में ले रहा हूं, is equal to, you know, very well, perpendicular by base, तो perpendicular को तो मैंने h consider किया है, और base की value कितनी हो जाएगी, 9 हो जाएगी, और इसके बात जो simplification होने वाला है, वही थोड़ा सा जादा interesting होने वाला है, खास करके पिछली questions के तुलना में, जब हम compare करेंगे इसको तो, तो ख़र जो भी हो, 1090-theta is equal to क्या होता है, आप सब जानते हो, complementary angle के concept के according ली हम इसे लिख सकते है, cot theta, ठीक है, is equal to h by 90, 1090-theta is equal to cot theta होता है, यह आपने पढ़ा होगा, और यहाँ एक चीज़ बता दो कि अगर trigonometry आप पूरा पढ़ना चाहते हो, तो उसके लिए उस पे एक dedicated video मैंने बना रखा है, जो लगवग 3 गंटे का है, आप चाहो तो उसे watch कर सकते हो, link भी आपको मिल जाएगा description box में, तो अखर चलिए इस question को हम continue करते हैं, अब देखो इस can theta is equal to, क्या हो जाएगा यह, 9 by h हो जाएगा, ठीक है, और यह मिलेगा, इसका नाम आप दे सकते हो, equation 2, तो इस तरीके से मिले पास यह रहा equation 1 और यह है equation 2, अब क्या करना होगा, equation 1 और equation 2 को equate तो हम करी सकते हैं, क्योंकि दोनों की जो left बाले side है, वो equal है, ना, same चीज है, तो equate करना काफी आसान है, h by 4, यह मैंने लिखा, is equal to 9 by h, ऐसा हम लिख सकते हैं, और अब बताओ, कितना हो जाएगा यह, h square is equal to 36, और इस तरीके से h का value आपको मिलेगा, plus minus 6, लेकिन आप negative value नहीं लोगे, क्योंकि h जो है, वो एक length है, और length हमेशा positive होता है, इसलिए मैं सि 6 लेता हूँ, and you know, unit आपको लिखना पड़ेगा, तो ढूंडो unit क्या है, तो यहाँ देखो meter है, तो आपको 6 meter लिख लेना चाहिए, और यही आपको so भी करना था, और इस तरीके से हमने so भी कर दिया, तो I hope इस वीडियो में बताई गई सारी बाते आपको समझ में आ गई ह मिलते हैं फिर किसी वीडियो में, तब तक अपना खयाल रखिएगा, thank you